आप यूज़ कर रहे हैं Android 15, आपको चाहिए कोई लॉन्चर, कस्टम लॉन्चर ट्राई करना चाहते हैं एंड क्वाइट पॉपुलर लॉन्चर की जब हम बात करते हैं वी हैव Lawnchair. ये ऑफिशियली अनफॉर्चुनेटली फ़िलहाल जब मैं वीडियो बना रहा हूँ ऑफिशियली तो ये अवेलेबल नहीं है, सपोर्ट नहीं करता Android 15 के लिए। अनऑफिशियली शायद आपको जल्दी देखने को मिलेगा, बट मैंने इसमें Android 14 वाला वर्जन ट्राई किया। The good thing is it is working fine. फिलहाल मुझे इसमें कोई इश्यूज देखने को नहीं मिले and I am using stock Android 15 और मैं पिक्सल डिवाइस और मुझे यहाँ पर कोई इश्यूज देखने को नहीं मिल रहे। मेजर इश्यूज फिलहाल कोई नहीं, माइनर इश्यूज तो आपको ऑफकोर्स देखने को मिलेंगे। अगर आप नोटिस कर पा रहे हैं ऐप ड्रॉयर में मेरे पास आइकन्स जो मैंने यहाँ पर अप्लाई कर हुए हैं ये तो आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन लॉन्चर का एक बहुत अमेजिंग फीचर जो मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है वो ये है कि आप यहाँ पर जो आइकन्स हैं उनको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल जैसे किसी किसी मैंने इसमें आइकन पैक अप्लाई किया, उस आइकन के लिए वो आइकन पैक अवेलेबल नहीं है तो वो सबसे वियर्ड लग रहा है, तो उसको आप चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे वो प्राइवेट डीएनएस के रिलेटेड ऐप है तो मुझे उसके साथ मिलता जुलता कोई भी जो आइकन है वो मैंने यहाँ पर अप्लाई कर दिया। Same thing applies to this one. हम कस्टमाइज पे क्लिक करेंगे, ऐप आइकन पे क्लिक करेंगे, मेरे पास जो आइकन पैक अवेलेबल है मैं उसी में से चूज़ करूँगा। क्योंकि ये ऐप रिलेटेड टू म्यूज़िक है तो हम म्यूज़िक के रिलेटेड कोई भी आइकन चूज़ कर सकते हैं और इससे आप देखिए ऐप ड्रॉअर आपको थोड़ा सा और बेटर देखने को मिलेगा। वहीं जब हम चलेंगे जनरल में तो आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल है थीम्ड आइकन्स का और आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है कस्टम आइकन पैक का, जो मैं फिलहाल यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ और ये काफ़ी बेटर ऑप्शंस देगा आपको। उसी के साथ साथ जैसे कुछ कुछ डिवाइसेस में आपको आइकन शेप का ऑप्शन देखने को मिलता है तो आप लॉन्चर में आप आइकन शेप को भी चेंज कर सकते हैं। तो जो भी आपको आइकन शेप बेटर लगे आप उसे भी अपने डिवाइस में अप्लाई कर सकते हैं। Things are looking so good. और सिर्फ यही नहीं, इसमें आपको काफ़ी सारे आइकन पैक के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, लेकिन साथ में आप कस्टम आइकन पैक भी क्रिएट कर सकते हैं। कस्टम आइकन शेप एक्चुअली आप चूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको एक सर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है ड्रॉयर सर्च के नेम से, ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। आप इसमें अपने हिसाब से चीज़ों को इनेबल कर सकते हैं कि सर्च में आपको कौन से रिजल्ट देखने को मिलेंगे या कौन से नहीं। सो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर जो एंड्रॉयड की सेटिंग्स है अगर उसको सर्च करना चाहेंगे तो वो भी आप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हमने उस फीचर को इनेबल किया था और डिस्प्ले में यहाँ पे क्लिक करूँगा, डिस्प्ले सेटिंग्स के ऑप्शंस हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे and these are looking good, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं जिसे आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। क्योंकि हम कस्टमाइजेशंस की बात करें तो लॉन्चर एक ऐसा लॉन्चर है जिसमें काफ़ी सारे कस्टमाइजेशंस, काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। एक और चीज़ आपको माइंड में रखनी पड़ेगी, क्योंकि हम इसे यूज़ कर रहे हैं बिना रूट के विद Android 15, Android 15 में प्राइवेट स्पेस वाला जो फीचर है वो अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे काम नहीं करेगा। लॉन्चर की मैं बात कर रहा हूँ, अदरवाइज तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं पिक्सल लॉन्चर में। एंड इसमें ये जो आप देखेंगे तो रिसेंट्स पैनल भी इसका काम नहीं करेगा। बाकी क्योंकि लॉन्चर अभी प्ले स्टोर में भी अवेलेबल है, अगर आप उस वर्जन को ट्राई करना चाहते हैं आप वो भी कर सकते हैं। अगर मेरे वाला वर्जन आपने ट्राई करना है तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए इस तरह की वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching.